नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वाकत करता हूँ आपका आपके अपने यूटिब चैनल बुलेंड बियर मार्केट में दोस्तों IRCTC के इन्वेस्टर्स के लिए थोड़ी बुरी खबर जरूर यहाँ पर आती हुए दिखाई दे रही है और यह खबर कुछ जादा ही बु में IRCTC को साथ और भी दो स्टॉक है जिनको बैन किया गया है तो यह ने बैन क्यों किया गया है इसके पीछे का रीजन भी आप समझ लीजेगे दोस्तों और आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जड़ू किजीगा और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं बूलेगा ऐस इंट्रेस्टिंग जानकारी इसके लिए और साथ ही साथ आप वाना टेलिग्राम चैनल भी जॉइन कर सकते हैं दोस्तों तो यहां दोस्तों आप देख सकते हैं थ्री स्टॉक्स सिकूर्टीज बैन कर दी गई है फ्यूचर एंड ऑप्संस से नैशनल स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा और यहां पर इन सीच की जानकारी यह मनलब की आज 9 सेप्टेंबर है और आज के दिन से इस पर यह बैन लग चुका है और फिचर एंड ऑप्सं में यह बैन क्यों आया क्योंकि इन्होंने मार्केट वाइड पोजिस्टनल लिमिटेड जो कि 95% होता है इसको क्र कर दिया है और इसी बज़े से यहां पर बैन लग गया है और यह क्यों होता है क्योंकि आप देख सकते हैं इस समय आयार सेटिसी में प्राइज बहुत ही जादा बैरी कर रहा है और इसी बज़े से यहां पर यह चीज़ भी होते हुए नजर आई और यह बैन लग चुका है या अभर पैसा लगाया था क्योंगी यह जुआ ही कहलाता है इसी बज़े से यह बेन लगा है जिस तरीकी की पोजीसनल बनती है और उसी बज़े से आप दिखेंगे फिटर एंड आप्सन के कॉंट्रैक्ट जिसने भी खरीद रखे होंगे आप उसको बहुत प्रॉबलम होगी और फ्रेस कोई भी पोजीसन इसमें इस समय अलाओ नहीं है दोस्तो तो बहाँ पर लोग फस्ट चुके हैं इसलिए आपको मार्केट में बहुत ज़्यादा जरूरत है ट्रैक करने की हार एक चीज में जहां भी आप पैसा अपना लगा रहे हैं तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू की जीगा और चैनल को सस्क्राइब करना नहीं बुलेगा और इसका फराग के स्टॉक पे भी थोड़ा बहुत आता हुआ आपको नजर जरूर आएगा दोस्तो क्योंकि ये बेन जब लोगों के लिए हड़ेगा तो यहां पर प्रॉबलम भी खड़ा करेगा दोस्तो तो बाकी दोस्तो चैनल को सब्स्क्राइब जरू कर सकते हैं जहां पर आपको समार्किट की प्रे अपडेट और सारी जनकारिया मिलती रहती हैं हमारे दोरा सपोर्ट भी आपके लिए अबेलेबल रहता ही है दोस्तो